पिछले कुछ दिनों से खबरे सामने आ रही थी कि तारक महता का उल्टा चश्मा शू में जेठा लाल और तारक महता का किरदार निभाने वाले स्टार्स दिलिप जोशी और एक्टर शेलेश लोडा के बीच काफी तनातनी चल रही है जी हाँ खबरे सामने आई थी कि दोनों के बीच बाच्चित तक बंध हो चुकी है और शूट पूरा होने के बाद दोनों अपनी अपनी वेनिटी वेन में ही रहना पसंद करती है लेकिन आखिर जेठा और तारक के बीच इस लड़ाई की खबरों में कितनी सच्चाई है तो इस बात का खुलासा खुद तारक महता का किरदार निभाने वाले आक्टर शैलेश लोड़ा ने ही अपकर डाला है इतना ही नहीं बलकि शैलेश ने ये भी बताया कि आगि दिलिप जोशी के साथ उनके रिष्टे रियल लाइफ में क्यासे है जी हाँ बवाल के बढ़ने के बाद शैलेश ने दैनिक भासकर के साथ खास बाचित में इस बात का खुलासा किया है कि उनके और दिलिप जोशी के बीच कोई जगड़ा नहीं हुआ बलकि रियल लाइफ में उनका रिष्टा रिल लाइफ से भी ज्यादा मजबूत है सिर्फ ये ही नहीं बलकि शैलेश न कई बार सीन करते वक्त उन्हें स्क्रिप्ट की जरूरत भी नहीं पड़ती शैलेश की माने तो वो और दिलिप जोशी नेचुरल तरीके से प्रफॉर्म करते हैं और सेट पर काफी मस्ती मजाग भी किया करते हैं शैलेश ने बताया इतने साल हो गए काम करते करते पर कभी भी हमारी सोच में किसी प्रकार का टकराव नहीं आया और दुआ करता हूं कि हमारा रिष्टा ऐसा ही रहे ना जाने ऐसी अफवाही कौन फैलाता है वही अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए शैलेश लोड़ा ने ये भी कहा कि दिलिप जोशी और वो मेकप के लिए भी ए जो दिलिप जोशी और शैलेश के बीच लडाई की खबर को सुनने के बाद काफी परीशान हो गए थे आपको बता दे कि इन दोनों के लडाई की खबरे सामने आने के बाद लोग इसलिए भी काफी परेशान थे क्यूकि तारक महता शों में ये दोनों ही स्टार्स एक दू चलाल से अपने लड़ाई की खब्रों को जूठा बता कर साफ साफ कह दिया है कि दिलिप से उनका रिष्टा काफी स्टॉंग है और उन्होंने उन तमाम लोगों को भी करारा जवाब दे दिया जो तरह तरह के सवाल भी उठा रहे थे हाला कि अब देखना तो ये है कि शैलिश के बान दिलिप जोशी का इन लड़ाई वाली खब्रों पर क्या रियाक्शन आता है